पांच ऐसे लेंसेज जो आपके पास होने चाहिए अगर आप एक फोटोग्राफर हो या वीडियो क्रिएटर हो। हम सिर्फ photography की नहीं, लेंसेज के बारे में बात करें in terms of video, because आजकल रील्स बहुत चल रही हैं, इवन यूट्यूब चैनल्स आप में से काफ़ी लोगों ने अभी रिसेंटली खोले होंगे। तो थोड़ा सा लेंसेज के बारे में बात करते हैं कि ऐसे कौन से पांच lens है जो मुझे लगता है कि आपके बैग में होने चाहिए। और ये फेस्टिवल सीजन भी है, क्रिसमस न्यू ईयर जस्ट आने ही वाला है, तो अगर आप ये लेंसेज खुद लेना चाह रहे हो, किसी को गिफ्ट करना चाह रहे हो, ये video as a buying guide भी आपको हेल्प कर सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं ये छोटे से lens के बारे में। ये है कैनन का सोलह M M F two point eight का lens. ये आर एफ माउंट का lens है, बट और भी माउंट्स में lens मिलता है, सोनी में भी है, नाइकॉन में भी I think चौदह एम एम आता है। अब इस lens का सबसे बड़ा बेनिफिट मुझे क्या लगा, स्पेशली अगर आप वीडियो क्रिएटर हो, पहली चीज़ बहुत छोटा, बहुत कॉम्पैक्ट lens है, बहुत हल्का lens है और साथ ही साथ ये 2.8 का lens है। तो इससे बेनिफिट क्या होता है, अगर आप व्लॉगिंग कर रहे हो, मान लेते हैं आपको गोप्रो जैसा वाइड एंगल इफेक्ट चाहिए, फ़ोन में जो अल्ट्रा वाइड एंगल में इफेक्ट आता है वो ईजिली इस lens से अचीव हो सकता है। क्यों? Because ये सोलह एम एम है, तो इसको आप फुल फ्रेम में भी लगा सकते हो, क्रॉप बॉडी में भी। तो अगर मैं अपने फुल फ्रेम कैमरा में lens लगाता हूँ, मुझे एक्चुअल सोलह एम एम का एंगल ऑफ व्यू मिलता है। यहाँ पे आप एक सैम्पल देख सकते हो। और इवन अगर मैं क्रॉप बॉडी में भी इसको लगाऊंगा तो क्रॉप फैक्टर अप्लाई करके भी आ, मुझे कहीं ना कहीं इसका जो एंगल ऑफ व्यू है वो इतना वाइड मिलता है कि मैं ईजिली इसको व्लॉगिंग के लिए यूज़ कर सकता हूँ। तो अगर आप 200D या M50 user हो या क्रॉप बॉडी आप यूज़ कर रहे हो, ये एक ऐसा lens है जो आपको वीडियो में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। और 2.8 का मतलब है बैकग्राउंड ब्लर बहुत बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे अगर मैं आपको एक सैम्पल दिखाता हूँ ब्लर इफेक्ट का, तो आप देखना पीछे की तरफ ऑलमोस्ट जो चीज़ें हैं वो आउट ऑफ फोकस होती जा रही हैं। और उससे भी बड़ा बेनिफिट मिलता है कि जो मेरा आईएसओ है वो बहुत कम हो जाता है। तो अगर मैं हल्का लो लाइट में या घर के अंदर भी शूट कर रहा हूँ ना, मेरे को आईएसओ दो हज़ार ढाई हज़ार नहीं लेके जाना पड़ेगा, मैं आईएसओ बहुत कम रख के भी वीडियोस इजीली शूट कर सकता हूँ। और वही अगर मैं फोटोज़ की बात करूँ तो सोलह एम एम इतना आइडियल फोकल लेंथ नहीं है फोटोज़ के लिए, because इसमें डिस्टॉर्शन आ जाता है, एजेस जो होते हैं वो कहीं ना कहीं थोड़े से बेंड होने स्टार्ट हो जाते हैं साइड की तरफ से। बट अगर आप कुछ फन शूट करना चाहते हो, कुछ आर्किटेक्चर की या कुछ लैंडस्केप फोटोज़ लेना चाहते हो जहां आपके पास इतना डिस्टेंस नहीं है बट आप पास खड़े होकर ही वाइड एंगल शूट करना चाहते हो, तो ये एक ऐसा lens है जो उसमें आपको बहुत ईजिली हेल्प कर सकता है। और आर एफ माउंट का जो ये lens है ना, इसमें एक ये रिंग है जिसको मैं यूज़ करके एक्सपोजर चेंज कर सकता हूँ, I S O, shutter speed, exposure compensation, ये सारी चीज़ें मैं इस रिंग को डेडिकेट करके वो यहाँ से मैनेज कर सकता हूँ। तो वैसे फाइनली ये साल खत्म होने ही वाला है और इस ईयर मैंने काफ़ी कुछ नया सीखा और काफ़ी एक्सपेरिमेंट्स भी किए हैं। So finally this year is ending on a good note, और इसीलिए मैंने सोचा कि अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के लिए कुछ एक्स्ट्रा स्पेशल किया जाए। अब वैसे तो मुझे अपने दोस्तों और फैमिली के साथ गेट टुगेदर पार्टीज करने का काफ़ी ज़्यादा शौक है, बट मैंने सोचा कि इस बार कुछ ट्विस्ट के साथ किया जाए। तो बेसिकली मैं उनके साथ एक गेम खेलने वाला हूँ जहाँ पे उन्हें अपना रेजोल्यूशन बताना है और वो अगले साल क्या करने वाले हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे ऐसा गेम क्यों? पहले इस गेम के थ्रू मुझे पता चल जाएगा उन्हें क्या चाहिए और उनको नेक्स्ट ईयर किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है। तो मैं एयरटेल पेमेंट्स बैंक के थ्रू पर्सनलाइज्ड गिफ्ट कार्ड उन्हें भेज सकता हूं जिसके थ्रू वो अपना रेजोल्यूशन पूरा कर सकते हैं। तो ये काफ़ी यूनिक और सही तरीका है अपने लव्ड वंस को कुछ स्पेशल देने का।
आप भी अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को customized Airtel payments bank gift card दे सकते हो, जो कि अलग अलग वैरायटी में आता है, जैसे कि shopping, fashion, food, travel, electronics and more. और आप अपने गिफ्ट कार्ड को पर्सनल मैसेज के साथ कस्टमाइज करके एयरटेल पेमेंट्स बैंक के साथ भेज सकते हो और ये बहुत इजीली रिडीमेबल है। और यही नहीं, आप बहुत सारी हॉलीडे शॉपिंग कर सकते हो with rewards one two three from Airtel payments bank और आपको हर ट्रांजैक्शन में अर्न करने को मिलता है। मतलब एक ही टाइम पे आप स्पेंड भी कर रहे हो और सेव भी कर रहे हो और आपकी सारी ट्रांजैक्शन सिक्योर रहेंगी with Airtel safe pay, the safest way to pay, where no money leaves your account without your approval. तो बेसिकली आपकी सारी ट्रांजैक्शन सेफ रहेंगी बिना किसी रिस्क के। तो guys, this Christmas and new year unwrap happiness with Airtel payments bank by celebrating with your friends and family. तो switch to the safest digital account for your daily transactions. आज ही एयरटेल थैंक्स ऐप डाउनलोड करो और एयरटेल पेमेंट्स बैंक पे अकाउंट ओपन करो, वो भी एक सिंपल सी वीडियो कॉल पे घर बैठे। अब जो दूसरा lens है वो है कैनन का thirty five M M F one point eight lens. Again पैंतीस एम एम एक ऐसा lens है जो हर ब्रांड में आता है, बट इस lens के बारे में कुछ चीज़ें मुझे स्पेशल लगी। वो है सबसे पहली चीज़, पैंतीस एम एम एक ऐसी फोकल लेंथ है जो अभी भी आप ये वीडियो देख रहे हो ना, by the way thirty five M M पे ही शूट हो रहा है। तो मेरी अगर आपने पिछली जो सात सौ वीडियो उसमें से पाँच सौ से ऊपर वीडियोस थर्टी फाइव एम एम पे ही शूट हुई हैं। क्यों? Because जब मैं घर में बैठ के वीडियोस बनाता हूँ, ये मुझे एक आइडियल फोकल लेंथ लगता है जहाँ पे मैं वीडियोस बना के जो बैकग्राउंड है, जो मेरा फेस का जो भी पर्सपेक्टिव आता है वो एकदम नेचुरल की साइड आता है। बाकी बात रही Aputure की, एफ वन पॉइंट एट का lens है, तो इससे बेनिफिट मिलता है कि जो बैकग्राउंड ब्लर है वो काफ़ी बढ़िया आता है। और अगर यहाँ पे मैं आपको एक सैंपल दिखाऊंगा थर्टी फाइव वन पॉइंट एट का, आप देख सकते हो बैकग्राउंड ब्लर कितना बढ़िया आ रहा है। वही अगर मैं कंपेयर करूँ एफ फोर से तो आप देखना उतना ज़्यादा ब्लर इफेक्ट नहीं आ रहा। तो एक क्या होता है 1.8 पे जब हम वीडियो शूट करते हैं, फोटोज़ भी लेते हैं, तो जो ब्लर इफेक्ट बैकग्राउंड में मिलता है वो काफ़ी बढ़िया लगता है और एक प्रोफेशनल लुक एंड फील देता है। तो इस वजह से ये ऐसा lens था जो बाय the way मैंने पहला लिया था जब मैंने मिररलेस में इन्वेस्ट किया था, और ये ऐसा एक lens है जिसको मैं अभी भी यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ इससे शूट होती हैं, क्योंकि दूसरा रीज़न है इसमें इनबिल्ट स्टेबलाइजेशन है। तो कैनन का जो I S है, इमेज स्टेबलाइजेशन, वो इसके अंदर है। तो अगर मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, फोटोज़ ले रहा हूँ, ये इंश्योर करता है कि अगर कैमरा हल्का सा शेक हो रहा है, मैं भी मूव कर रहा हूँ, तो वीडियो या फोटो को ये स्टेबलाइज रखे। और ऊपर से ये मैक्रो lens भी है, तो इसका minimum focus distance point five six feets है। मतलब मैं ऑलमोस्ट इतना पास जाके एक सब्जेक्ट की फ़ोटो ले सकता हूँ या वीडियो शूट कर सकता हूँ। तो अगर आपको क्लोजअप शॉट्स लेने हैं अपने यूट्यूब वीडियोस में या आप मैक्रो फोटोज़ लेना चाहते हो, वहाँ पे भी ये lens काम आ सकता है। तो ऑल इन ऑल ये एक ऑलराउंडर lens है जो photography, वीडियोज़ स्टेबलाइज भी करता है और क्लोजअप शॉट्स भी आपको दे सकता है। अब जो नेक्स्ट lens है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है because मैंने उसको एक साल तक बहुत अच्छे से यूज़ करा। अब वो मैं सेल कर चुका हूँ, बट उसके बारे में बात करना चाहूँगा, that is Canon ten eighteen M M. अब ये एक ऐसा lens है जिसका Aputure 4.5 से 5.6 तक का है, बट अगर आप व्लॉगिंग बहुत ज़्यादा करते हो या आप सिंगल पर्सन हो जो वीडियो शूट कर रहे हो, ट्रैवल बहुत ज़्यादा करते हो, आपको एक ऐसा lens चाहिए जो एक क्रॉप बॉडी में आपको वाइड एंगल वाला फील दे सके, because जो किट lens है वो अठारह पचपन होता है। अठारह से वाइड अगर आपको जाना है तो आप दस अठारह में ब्लाइंडली इन्वेस्ट कर सकते हो, because पहली चीज़ उसके अंदर बिल्ट इन इमेज स्टेबलाइजेशन है और इतने कम कॉस्ट में इस lens में I S आ रहा है, वो मेरे लिए भी सरप्राइजिंग था जब मैंने टेस्ट करा था। तो उससे बेनिफिट ये मिलता है कि व्लॉगिंग में बहुत बढ़िया आपको यूज़ मिल जाएगा। इवन अगर आप फोटोज़ ले रहे हो, कुछ इस तरीके की आप फोटो देखना, ये एक मैंने इनसाइड का फोटो लिया था, वो भी बहुत पास जाके, तो इसके अंदर आपको एक मैक्रो वाला एलिमेंट भी मिल जाता है कि आप कि जो आपका क्लोजेस्ट डिस्टेंस है वो काफ़ी पास चले जाता है। तो दस अठारह एम एम होते हुए भी आप वाइड एंगल फील के साथ एक क्लोजअप शॉट इजीली अचीव कर सकते हो। एंड एंड इवन अगर आप photography भी करते हो, जिस वजह से मैंने ये lens लिया था, वाइड एंगल शॉट्स आर्किटेक्चर के, इंटीरियर्स के बहुत इंटरेस्टिंग शॉट्स आते हैं और थोड़ा डिफरेंट, थोड़ा डिस्टॉर्शन के साथ आपको फोटोज़ मिलती हैं, जो अगर आप चाहो तो करेक्ट भी कर सकते हो लाइटरूम में जाके, अदरवाइज आप उसको एज is भी यूज़ कर सकते हो और जो रिजल्ट है वो एकदम यूनिक और थोड़ा डिफरेंट आता है। और ये जो lens है ये स्पेशली क्रॉप बॉडीज़ के लिए डिजाइंड है। तो जो मैंने पहले आपको जो लेंसेज बताए थे वो वैसे फुल फ्रेम के लिए हैं, बट ये जो lens है आप M fifty, two hundred D, Nikon का, सोनी का, जो भी क्रॉप बॉडी कैमराज हैं उसमें आप इजीली यूज़ कर सकते हो। अब जो नेक्स्ट lens है वो आ, मुझे पता है थोड़ा सा एक्सपेंसिव lens है, थोड़ा नहीं कुछ ज़्यादा एक्सपेंसिव lens है, बट ये सत्तर दो सौ lens है। I am sure आप अगर photography करते हो या वीडियोस करते हो तो ये lens के बारे में आपने सुना होगा। तो ये सत्तर दो सौ टू पॉइंट एट का lens है, इसमें एफ फोर भी आता है। ये एक ऐसा lens है फिफ्टी एम एम और ये ऐसे दो लेंसेज हैं जिसमें अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो आप कभी रिग्रेट नहीं करोगे, चाहे कोई भी ब्रांड का हो। अब सबसे बड़ा बेनिफिट ये मुझे मिलता है, अगर आप मान लेते हैं इवेंट्स या वेडिंग photography बहुत ज़्यादा करते हो, ये lens लगा के मैं एक डिस्टेंस से फ़ोटोज़ ले सकता हूँ। मैं अभी पुष्कर दो तीन बार से जा रहा हूँ, एक बार मैं ये lens लेके भी गया था, तो वहाँ पे मैं कुछ कैंडिड फ़ोटोज़ लेना चाह रहा था, तो मैं एक डिस्टेंस पे, सेफ डिस्टेंस पे खड़े होके बहुत ईजिली पोर्ट्रेट्स क्लिक कर पा रहा था और जो मेरे सब्जेक्ट हैं वो अवेयर भी नहीं होते। अगर आप कैंडिड मोमेंट्स कैप्चर करना चाहते हो, ये lens आपको हेल्प करेगा। तो ऑल इन ऑल ये एक ऑलराउंडर प्रोफेशनल lens है जिसमें आप अगर इन्वेस्ट करते हो बहुत अच्छा स्टेबलाइजेशन मिलता है, चाहे वर्टिकल या हॉरिजॉन्टली आप फोटोज़ एंड वीडियोस को स्टेबलाइज कर सकते हो। फोकसिंग बहुत अच्छा है, बहुत क्विक है, बहुत फास्ट है। And at the same time जो पोर्ट्रेट्स में बैकग्राउंड कंप्रेशन मिलता है, जो ब्लर इफेक्ट आता है, वो बहुत ही अलग, बहुत ही डिफरेंट दिखता है, because at the end this is a professional lens. तो जो ब्लर इफेक्ट है वो बहुत क्रीमी बोके देता है पीछे की साइड पे। और हाँ, इसको वीडियोस के लिए भी यूज़ किया है हमने। बहुत बार हम 100 से 200 एम एम के बीच में वीडियोस जब शूट करते हैं आउटडोर सिचुएशन में, तो जो आप लोग कमेंट करके पूछते हो कि क्या कैमरा और lens यूज़ किया गया है, ये lens है जो 200 सौ एम एम पे 2.8 पे यूज़ किया जाता है, जहाँ पे बहुत ही बढ़िया और एकदम पीछे की चीज़ें सारी आउट ऑफ फोकस हो जाती हैं। That is from this lens. अब आते हैं 50 mm f 1.8 lens पे। ये मैंने लास्ट पे इसलिए रखा because बहुत कॉमन lens है, आपने हर जगह सुना होगा, बट इवन दो 2022 ईयर में भी ये एक ऐसा lens है जो अगर आप अपनी किट अभी बना रहे हो, आप किट lens से आगे मूव करना चाह रहे हो, पचास एम एम 1.8 एक ऐसा lens है जिसमें आप कभी रॉन्ग नहीं जा सकते। किसी ब्रांड का हो, किसी कंपनी का हो, आप वो lens इजीली ले सकते हो। सबसे पहला बेनिफिट आपको मिलता है अगर आप स्टार्टिंग में पोर्ट्रेट्स बहुत ज़्यादा करते हो, स्ट्रीट में जाके पोर्ट्रेट शॉट्स ले रहे हो, फ्रेंड्स का फैशन शूट करना चाहते हो, फूड photography, प्रोडक्ट photography, हर जगह ये यूज़ हो सकता है। 1.8 का बेनिफिट ये मिलता है कि आप आईएसओ कम रख के ब्लर इफेक्ट ज़्यादा अचीव कर सकते हो। तो मान लेते हैं आप अभी जस्ट photography शुरू कर रहे हो और आपको लग रहा है कि आपका एक एंट्री लेवल कैमरा है, dslr क्रॉप बॉडी है, और उसका आईएसओ बढ़ाते ही नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ जाता है। तो जैसे ही आप पचास एम एम यूज़ करना शुरू करोगे, 1.8 की वजह से आपका आईएसओ अगर 800 जा रहा था तो आप उसको 100-200 पे यूज़ करके नॉइज़ बहुत कम कर सकते हो। And at the same time blur effect तो बढ़िया मिलता ही है। और वीडियोज़ में भी fifty M M one point eight एक ऐसा lens है, अगर आप घर पे वीडियोज़ बनाते हो ट्राईपॉड पे लगा के बहुत अच्छा बैकग्राउंड ब्लर इफेक्ट के साथ आप वीडियो शूट कर सकते हो। तो ये पांच ऐसे लेंसेज थे जो मुझे लगता है आप अपने कैमरा बैग में ऐड कर सकते हो, चाहे आप फोटोज़ बनाते हो, वीडियोज़ बनाते हो, इवन अगर आप यूट्यूब चैनल रन कर रहे हो। आप इनमें से कौन सा lens ऑलरेडी यूज़ कर रहे हो या लेने का प्लान कर रहे हो, कमेंट करके ज़रूर बताना। देखते हैं किसका क्या ड्रीम lens है, आप क्या लेना चाह रहे हो, कौन सा कमेंट्स में सबसे ज़्यादा फेमस lens है। Let's check it out. I see you in the next video. तब तक take care and keep clicking.